मैं आज आपने को के लिए लेकर आज चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जसका टॉपिक रहे आपके रीडिंग जनरल है को सकता है कि आपके सिचुएशन के साथ अक्यूरी रेजोनेट करें हो सकता है सिर्फ कुछ परसें करें तो उपन-माइड़ हो कर सुनियेगा और जबरदस्ती अपने आपको रीडिंग में पिट इंत कीजेगा जितना आपके साथ रजनेट होता है है उतना ही accept कीजिए and leave the rest यह reading सभी zodiac science के लिए है हर उम्र की विक्ति के लिए है timeless है okay start करते हैं without wasting any more time देखते हैं कि आपके crush की नज़र में आप कैसे इंसान है how do they see you okay अपने crush के बारे में आप सोचे लेकर of course crush कोई ऐसा ही होना चाहिए जिसको आपकी existence के बारे में पता हो जिसे at least आपका नाम तो पता हो you know ऐसा कोई celebrity crush यह कोई imaginary crush यह कोई ऐसा crush के बारे में यह reading अप्लिकेबल नहीं होगी okay so don't do value first card we have okay healer of the ages beautiful अगर वो आपका ऐसा समझते है इस ताइप का परसन समझते है विवर्स दें यह ओन इलाइफ okay I just need one card okay so here we have the one so here we have three cards सबसे पहले हमें cards को explain करते हैं उसके बाद clarify भी करेंगे okay सबसे पहले viewers आपके crush को ऐसा लगता है जो सबसे beautiful यहाँ पर message है वो में सबसे पहले देना चाहूंगी कि आपके crush की नजर में जितना भी उन्होंने आपको observe किया है जितना भी जान पाएं है 30 40 20 10 परसेंट उनको ऐसा लगता है कि आपके अंदर जो quality है और जो energy है वो एक healer की energy है यूर बॉन healer यूर बॉन empath एक impact की आपकी vibration है एक impact की आपकी energy है इसका मतलब यह है viewers कहीं न कहीं आप दूसरों के दुख को ना केवल समझ सकते हैं उसे heal करने की भी ताकत रखते हैं उसको heal करने की भी शमता आप capacity आप रखते हैं और ऐसा नहीं है कि यह किसी practice से आपने अगा है no it is in one in you आपके अंदर पहले से ही है जन के साथ है आपके अंदर यह quality कि कहीं न कहीं आपके कैसे इसान है जो बहुत ही जल्दी दूसरे के भाव को दूसरे के दर्द को दूसरे के intention को sense कर सकते हैं feel कर सकते हैं okay अगर आप कहीं पर हैं तो आप वो vibration से महसूस कर सकेंगे कि यह इसान अच्छा है या बुरा बात बुलेगा अच्छी बात बुलेगा बहुत बुस्से में है या फिर इसान ठीक है यानि कि बहुत सारी बाते हैं of course सारी बाते नहीं लेकिन कुछ हद तक हमेशा आप यह च करने वाला है या यह चुपचा बैठा रहेगा कुछ चीज आप पहले से समझ जाते हूं यह कोई अगर तकलीफ में है दुख में है तो चीज आप पहले से भाप लोगी पहले से आपको समझ में आ जाती है तो इसका मतलब यह नहीं कि इतना डीटेल में आपके क्रश को करता है कि आप दूसरों के तकलीफ को महसूस कर सकते हैं जैसे हम किसी से कहते है ना कि जिस पर बीती है वही जानता है तुम नहीं समझ सकते लेकिन आप वो इनसान हैं जो समझ सकते हैं बिना आप पर बीते भी आप दूसरे के तकलीफ को समझ सकते हैं तो यहाव दाट के प नाचरल ही रिलीस और उसे पता नहीं चलता इसलिए लोग से इतना समझ पाते होंगे कि आपसे बात करके उन्हें अच्छा लगा आप बात करके उनका मन हलका हो गया. आप से बात करके थोड़ी उनकी चिनता कम हो गये, ठोड़ा अब अच्छा लग रहा आपके ख्रशने भी, आप से कुछ ऐसी वाइबरेशन्स, आपकी बातों से कुछ ऐसी वाइब उन्हे आई होगी या आपके interaction से उन्हें कुछ ऐसा महसूस हुआ है कि जैसे आपके साथ बहुत ही comfortable और बहुत ही relaxed feel होता है आपके साथ बहुत ही soothing और बहुत ही light experience होता है तो ये एक healer की quality है और message भी है healer of the ages तो कहीं ना कहीं वो element है आप में वो तत्व है आप में तो इसलिए कभी कभी दूसरों की energy को feel कर पाना आपके लिए problematic भी हो जाता है या कहीं ना कहीं तकलीफ भी होती है उससे यानि कि जब कभी भी आप कुछ sense कर पाते हैं कोई घटना कोई बात कोई दुख की घड़ी आने वाली है किसी का कोई लॉस होने वाला है किसी की जान कोहानी होने वाली कुछ भी आप सपने में देखेंगी या आप sense करेंगी कुछ भी आपको bad feeling आने लगेगी कुछ ऐसा हूनी लगेगा आपको पहले से और उस चीज से आपको तखलीफ भी होती है कि आपको ऐसा महसूस क्यों हो रहा है? आपको इतना down, इतना low क्यो feel हो रहा है? आपको समझ में आ जाता है बाद में कि आच्छा, इसलिए मुझे एक हथे से इतना low feel हो रहा था क्योंकि ये गटना गटने महली थी. लेकिन जब तक वो low feel होता रहता है तब तक आप परिशान रहते हूं कि पता नहीं क्या हो गया मेरी energy को इतनी down क्यों है क्योंकि आप वो sense कर पाते हो आपके crush इतना सोचते है viewers कि आप एक ऐसे इंसान हो जिसको देख कर लगता है कि आप दूसरे इंसान को पूरा समझ चुके हो या जान चुके हो आपकी बातों से ऐसा लगता है तो कहीं न कहीं आपके crush को कभी-कभी ऐसा लगता है viewers कि आप थोड़े से कह सकते हैं कि थोड़े से उनके लिए intimidating थोड़े सा उनके उनको trigger कर देते हो आप थोड़ा सा क्योंकि कहीं न कहीं आपके साथ इतना comfortable इतना light फिल करते हैं उन्होंने हो सकता है आपके साथ जादा समय नहीं बिताया है लेकिन आपके कुछ बाते ऐसी हैं कुछ आपके आज-पास से ऐसी vibe आती है कि जिस ने उनको ऐसा लगता है उन्होंने आपको judge किया है यह इस तरह स से हो सकता है कि आप सच में healer ना हो उन्होंने सिर्फ जज किया हो क्यूंकि अन्हें आपके साथ comfortable लगा हो हो सकता है आप इतने बडे empath ना हो सिर्फ उन्होंने jedकिया हो कि अर आप तो दुसरों के तES को कितना समझते हैं तो यह हो सकता अगर यह तो आप ही बताएंगे कि क्या आप सच में ही ऐसे है या सिर्फ आपके करश ने आपको गलत जज कर लिया है एक गलत परसेप्शन बना लिया है दूसरा भी उमर्स यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपके क्रश कहीं न कहीं ऐसा सोचते हैं कि आप चीजों के पदर करना जांते हैं यह समवन जिसके पास जो चीज है आप उसकी वाल्यू करेंगे आप अपनी फैमिली की वाल्यू करेंगे अपने friends को value करेंगे अपनी पढ़ाई लिखाई को value करेंगे अपने पैसे को value करेंगे अपने रिष्टे को value करेंगे अपनी self respect को value करेंगे जो चीज़े आद की life में आपको मिली है आप उन सब चीज़ों कभी for granted नहीं लेते ना कभी friends को for granted लेते ना कभी parents को lightly लेते ना कभी चीज़ों को carelessly ignore करते है You are very considerate आप हमेशा चीज़ों की एहमियत, value और महत्व को समझते हैं और उन्हें वही महत्व देते भी हैं कभी ऐसा नहीं होगा कि जितना respect आपको अपने parents को देना चाहिए उतना आप नहीं देंगे तो यहां पर आपके crush को लगता You are someone who value things कोई ऐसा इंसान जिसे चीज की कदर है जिसे इंसानों की कदर है जिसे रिष्टों की कदर है जिसे महनत की कदर है जिसे पैसों की भी कदर है ऐसा नहीं है कि आप इतनी materialistic हैं कि बस आपको यह वह आप चीजों के value करना जानते है You know what hard work is You know what struggle is तो आपके crush को कही न कहीं ऐसा हो सकता है आपकी कोई life story बता है यह किसी और से उन्होंने आपके किसी life incident के बारे में या आपके किसी life के past experience के बारे में आपके crush न कहीं से सुना है यह हो सकता है आपने ही बताया था यह हो सकता है कहीं न कहीं उन्होंने आपको देखा है notice किया है कि आप कैसे value कर रहे हो चीजों की कैसे value कर रहे हो कि जैसे कुछ लोगों तो है ना कि बचाओ खाना फेकते भी आप वैल्यू करोगे चीजों के आप नहीं फेक सकोगे, आप वेट करोगे, सोचो के दस मिनट बात रुखके मैं खालू, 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 लेकिन फेको ना, यह कहीं ना कहीं कुछ आपके पास होगा, एक्स्ट्रा तो दूसरी को खिला दो, मतलब आप चीजों को न उसका कितना जादा मेहतव होगा आपकी लाइफ में, जिससे आप सच्चे दिल से प्यार करोगे, जिसको अपना पार्टनर बनाओगे, उसको आप कितना मेहतवद होगे, उसे आप कितनी इंपॉर्टेंस, कितनी रिस्पेक्ट दोगे, ऐसा वो इमाजिन कर लेते हैं कभी- उतना detail में ना लगता हूँ, उसके आसपास लगता हूँ, but that's what they think, उनको ऐसा भी लगता है viewers, you have patience, because we have the card of patience, ऐसे ही नहीं गोला है मैंने, यहाँ पर patience का card है, उन्हें ऐसा भी लगता है viewers कि आप के अंदर बहुत धीरज, बहुत धहरे है, आप एक impatient एंसान नहीं है, या फिर आप impatient feel करते भी हैं, तो भी आप अपने आपको संभाल कर, patience रखना जानते हैं, कुछ लोग होते हैं, जब impatient feel करते हैं, तो फिर धहरे नहीं रख पाते, वेट नहीं कर पाते, और हमेशा impatient होकर, जल्दी बाजी में, चीज़े खराब करते हैं, जल्द बाजी में, जादा उत excitement में, वो गडबड कर देते हैं, लेकिन आप, अगर impatient होते हैं, तो उसे control करना जानते हैं, इसलिए आपके अंदर बहुत patience है, आप बहुत चीज़ों को बहुत समय तक जहेलेंगे, सहेंगे, या फिर देखते रहेंगे, जब पानी आपके सर के उपर जाएगा, तब आप react क करेंगे, बहुत टाइम तक आप patience रखते हैं, अगर आप किसी चीज़ के लिए hard work कर रहे हैं, तो इसका result आपको जल्दी मिले, ऐसी कोई जिद नहीं है आपकी, आप patience रखना जानते हैं, अगर आपने किसी से कोई चीज़ एक्सपेक्ट की है, तो आप patience रखना जानते हैं, कि इसान समयाने पर अपने आप करेगा, तो रिष्टे हैं, चाहें आपका career है, चाहें आपके finances हैं, चाहें आपका प्यार है, आप patience रखना जानते हैं, इसलिए तो आपके crush अभी आपके अगर partner नहीं बने हैं, या अभी आप दोनों का ऐसा कोई strong relationship अगर नहीं है अभी, त तो भी आपको चीजों की जल्दी नहीं है, तो भी आप किसी ऐसी जल्दवाजी में नहीं हो कि मुझे या तो य ये पार्टनर मेरा मिल जाए, या फिर मिən छोड़ो इसको मैं खहीं और फिर, you know किसी और को चूज़ करूं का अपने लिये, किसी और को चूज़ करूं की इसा आप नहीं करोगे इसा आप नहीं करोगे इस लाइक समवन आपके अंदर उतना पेशन्स है कि उस फ्रेंड्शिप को उस बॉंड को आप डेवलप होने दोगे तो यह कुछ चीजें हैं जो उन्होंने नोटिस की हैं अबजर्व की हैं सुनी हैं या अपने आप मान ली हैं अज्यूम कर ली हैं तो वो तो आप बताओगे कि आप अच्छल में आप ऐसे हो या फिर यह सिर्फ आपके क्रश की धरना है जो पुराने हमारे फामिली मेंबर्स हैं पुराने सब्सक्राइबर्स हैं यह उनको पता ही होगा पहले से कि मेरा जो थोट है वह बहुत सेंसिटिव हैं तो यह समझ लेजेए 12 महिनों में से बारा महिनों में से यह 10 महिने तो ऐसे ही करता है तो आपको भी इस की आदग पढ़ गई होगी अछिए पिर करदेए 15 में में हा निंस्निया करते ही अ İंटेस्टिवार्य नें मिलौनी के तो नियुक्स परेट टाट गए आपको परेट तो वोसकता है आप एक ओवर्थिंकर हैं तोके बिलीव किया है लक्मी सी वीवर्स देखिये सबसे पहले यहां पर अब जो चीज दिख रही है इसमें जो कार्ड्स आए है सबसे पहले तो यह कि आपके क्रश को लगता है यह लोग जरी अठ्राक्टिव हैं तो उनकी नजर में आप अठ्राक्टिव हैं उनकी नजर में आप काफी जादा अट्राक्टिव है जरूरी नहीं है कि यह अट्राक्शन सिर्फ लुक्स की वज़े से है ओवरॉल कुछ ऐसा है बात करने का स्टाइल, ड्रेसिंग सेंस, हैस्टाइल या कह सकते हैं कुछ आपके अंदर स्केल ऐसा है कुछ ऐसी चीज है, कुछ ऐसी बात है, चाहें फेशिल फीचर्स कह लीजिए, दिखने में सुंदर हो या गुड लुकिंग हो लेकिन कुछ ऐसा है जो आपको अट्राक्टिव बना रहा है यह सिर्फ चेहरी की खुबसूरती नहीं है जो जिसकी बात हो रही हो यहाँ पर इट इस सम्थिंग जो अट्राक्ट करता है लोगों को आपकी तरफ और उसी वजह से आप अट्राक्टिव लगते हो तो आपके फ्रश्ट को लगता है विवस्ट जिस तरह से आप बात करते हो जिस तरह से खुद को क्यारी करते हो इस पैशली और कम्म्यूनिकेशिन बहुत अटराक्टिव ए 보여 आपके फेकरेश्ट को ऐसा भी लगता है कि आप जो भी काम करते हो बहुत सोच समझ के करते हो या फिर एक ओवर्थिंग करो शायद उन्होंने आपके स्टेटस, स्टोरीज वगेरा देखा होगा तो सोचा होगा शायद आप ओवर्थिंग करते हो ऐसा कुछ या आपने कोई ऐसी बात उनसे शेयर की होगी जिस वज़े से उनको लगा होगा कि आप ओवर्थिंग करते हो तो ऐसा भी उनको लगता है यह लग सकता है तो उनको लगता है बहुत सोचते जादा हो हो सकता है कभी वह आपके अगर जादा क्लोज हो जाएंगे या कभी जाद आपका bond अच्छा होगा तो आपसे कह भी सकते हैं ये बात कि आप सोचते बहुत हो इतना मत सोचा करो क्योंकि उनको लगता है लेकिन उनको यह भी लगता है कि आप कही न कहीं अगर जादा सोचते भी हो जादा ओर थिंकिंग भी करते हो तो भी इसी लिए करते हो क्योंकि करना चाहते हो कभी भी जल्दी में डिम लेकं कि गल्ती नहीं करना चाहते हैं बहुत सोच समझ कि आप चीजे करना चौहते हैं तो इंटेश्यां आपका ऐसा नहीं होता कि बहुंत वो ककी आप अपह متें इसी लिए जाते हों कि आप सही डिसेजेंग ले सको तो तौका आयोजरों केशी को. से ठाफने को लगता है कि शुर आपके करश और और पिसेश पर से अपते करस्पा यहां वुबू है। यानि आप लोगों के साथ जादा open नहीं होंगे, frank नहीं होंगे, सबसे मिलेंगे, सबसे बात करेंगे, friendship भी रखेंगे, लेकिन फिर भी आपके अंदर क्या है, ये कोई नहीं जान पाएगा, या आप क्या चाहते हैं, वो बात किसी को पता नहीं होगी, किस बात से आप बनाते हो, लोगों के साथ इन्टराक्ट करते हो, सोचलाइस करते हो, लेकिन जितना जरूरत है उतना, जितना सही रहेगा, जितना अपने होंगे, आप ज्यादा फ्रांक नहीं होंगे, जादा अपनी लाइफ के बारे में सीक्रिट्स नहीं बताएंगे, बोवत जादा किस तो कहीं ना कहीं आप थोड़ा अकेले रहना जादा पसंद करते हो और समवन जिसको अकेले जादा शान्ती मिलती है अकेले में बैठकर जादा अच्छा लगता है और लोगों के साथ आप करते हो टाम स्पेंड लेकिन वह आपकी बेस्ट फेवरेट चीज नहीं है कोई हो ठीक है इसलिए आप जादा उपन अप नहीं होते है तो हो सकता है आपके करश को ऐसा लगा हो कि आप शायद कुछ बताते नहीं हो या आपके मन की बात क्या है समझ मे अपने आता है या फिर आप शायद सीक्रेट्स रखते हूं या फिर या आप जादा किसी के साथ इजिली कंफर्टबल नहीं हो पाते तो ऐसा उन्होंने शायद आपको परसीव किया है इस तरह से उन्होंने तो अकेले रहना पसंद करते हो साथ ही साथ यसाथ वीवर्स प्राउड है आपको यानि कि आप बहुत गर्ब करते हैं इस चीज़ पर मतलब आप जितने ओने से रहे हैं जितना आप सही रास्ते पर चले हैं हमेशा चाहें आपने स्ट्रगल किया चाहें आपने प्रॉब्लम फेस की लेकिन आपने शॉटकर्ट्स या चीप चीप चीज इस पर गर्ण केसा लगता है आप जैसे रहे हो वीवर्स उस चीजत कर अपको बहुत गर्म है जैसे आप कह सकते हो मैं कभी घॉसिप नहीं करती मैं करता कभी Physics कि युट नहीं कर शकता है तो आपने कुछ इस तरह का जीवन जिया है कुछ इस तरह की चीज़ को फॉलो किय लेकिन मैंने तो साफ साफ कह दिया लेकिन मैंने तो वो काम नहीं किया भले उसमें जादा फायदा था मैंने तो मना कर दिया तो बहुत सारी चीज़े आप ऐसी कहते हो करते हो या दिख जाती है जिससे फता लगता है कि आप उन चीजों को लेकर बहुत प्राउड फील करते हो और प्राउड का मतलब यहां पर यह नहीं कि बहुत एगोइस्टिक फील करते हो यह बहुत आटिट्यूट या एरगिंस है आपके अंदर नो आपको चीज पर गर्व है कि आपने सही मार्ग को ही चुला है कोई चीप चीज होने के लिए किसी चीज को प्राप्त करने के लिए आपने कोई ऐसी चीज कभी नहीं की जिसमें आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट या आपकी डिगनिटी को हर्ट होगा कभी नहीं तो यहां पर आप एक काफी सेल्फ इस्पेक्टिंग और डिगनिफाइड इंसान लग रहे हैं या फिर आप ऐसे बिल्कुल नहीं हैं और ये सिर्फ उनकी धारना है, ओके, तो कमेंट कीजिए, चलिए मिलते हैं, अगली रिडिंग में वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बाबाई, टेक केर, लव यो,